मूवी की स्टार्टिंग सीन में हम पेरानॉर्मल इन्वेस्टिगेटर एड और लॉरेन को देखते हैं वो दोनों उस घर पर गोस्ट के बारे में मालूम करने आये होते हैं तभी लॉरेन उस घर में एक बच्चे को देखती है जो कि उसे देखते ही वहां से भाग कर बेस्मेंट में आ जाता है उस बच्चे को भागता हुआ देखकर लॉरेन भी उसका पीछा कर बेस्मेंट में आ जाती है लेकिन वहां उसे कोई भी बच्चा नजर नहीं आता है और लॉरेन किसी तरह उस नन के अटेक से खुद को बचा लेती हैं, इसके बाद ये सीन यही पर कट जाता है और अब हम एक फैमिली को देखते हैं, उस फैमिली में चार बच्चे अपनी मॉम के साथ रहते थे, बेसिकली उनकी मॉम का डैट के साथ डाइवोज हो गया होता है, ज उसकी बहन मारगरेट रेडी हो जाती है, गेम खेलने के बाद वो दोनों अपने बैद पर जाकर सो जाती है, अधी रात को जब जैनेट की आँख खुलती है तो ये देखकर वो काफी शौक हो जाती है, क्योंकि वो अपने रूम के बजाए नीचे हॉल पर होती है, लेकिन जैनेट को कुछ भी समझ नहीं आ रहा होता है, कि वो यहाँ पर कैसे आई, धर हम जैनेट की बहन मारगरेट को देखते हैं, जो की सो रही होती है, तब ही उसके रूम में कोई जोर से डोर को पीटने लगता है, जिस वजह से मारगरेट की आप खुल जाती है, और जब वो रूम से बाहर जाती है, तो उसे वहाँ पर कोई भी नजर नहीं आता है, और तब ही उस रूम में जैनेट इंटर होने लगती है, जिस वजह से मारगरेट को ये यकीन हो जाता है, कि डोर को नौक जैनेट ने किया है, इसके बाद हम एड और लोरेन को देखते हैं, जो की ए जिस बात को सुनकर उन दोनों को काफी बुरा लगता है, और यही पर वो शो बंध हो जाता है, इधर सीन वापस से उस फैमिली की तरफ शिफ्ट हो जाता है, हम एक बच्चे को देखते हैं, जो की जैनेट और मारकरेट का भाई होता है, वो बच्चा किचन में पानी पीने आया होता है, तभी उसकी नजर बाहर जूले पर पढ़ती है, जो की खुद बखुद ही मूँ कर रहा होता है, इधर जैनेट अपने रूम में होती है, जो की वहां किसी से बात कर रही होती है, अब यह सब उसकी बहन मारकरेट भी देख लेती है, जिसे देखकर उसे कुछ भी समझ नहीं आता है और तभी जैनेट उस पर तेज आवाज में कहती है कि तुम सब मेरे घर से चले जाओ ये देखकर माकरेट काफी डर जाती है इधर वो बच्चा भी जब अपने रूम की तरफ बढ़ रहा होता है तभी उसके पैर के नीचे एक टॉय आ जाता है जिस को वापस अंदर कर देता है लेकिन अंदर जाते ही वो वापस से बाहर आ जाता है देखकर वो बच्चा काफी ज्यादा डर जाता है इसलिए वो मॉम के पास आ जाता है वो उन्हें बताता है कि टैंट के अंदर कोई शक्ष मौजूद है जब मॉम उस टैंट के अंदर थुम यहां पर अकेले क्यों बै treatment हो लेकिन जैनेट उनके सवाल का कोई भी जवाब नहीं देती है वो उन्हें बताती है कि उसे काफी तेज बुखार है और वाख़ई उसे काफी तेज बुखार होता है नेक्स डे जैनेट घर पर ही होती है क्योंकि फीवर होने की वजह से मोर्ड भी कही नजर नहीं आ रहा होता है इसलिए जैनेट टीवी के पास जाकर उसको ठीक करने लगती है और तभी जैनेट को स्क्रीन पर एक बुरा आदमी नजर आता है और जब वो पीछे मोरती है तो उसे वहाँ कोई नहीं मिलता है अभी वो ओल्ड मैन वापस से जैनेट के पीछे आ जाता है और नेट काफी ज्यादा डर जाती है जब लोरेन उस पेंटिंग को देखती है तो ये देखकर वो काफी ज्यादा डर जाती है क्योंकि उस पेंटिंग में वही नन मौजूद होती है जिसने लोरेन को बुरी तरह डरा दिया होता है इधर नाइट में ह हम जैनेट को देखते हैं जो की एक रोप से खुद को बैट पर बांध देती है ताकि वो सोते वक्त अपने रूम से कहीं और न चली जाए नाइट में जब जैनेट सो रही होती है तभी कोई उसे धक्का देकर नीचे गिरा देता है जिस वजह से जैनेट की आप खुल जाती ह तभी जैनेट को नीचे हॉल में किसी के मौजूद होने का एहसास होता है और जब वो नीचे चेक करने जाती है तो उसे वो सोफा दिखाई देता है जो की खुद बखुद ही मूग कर रहा होता है अब ये देखकर जैनेट काफी ज्यादा डर जाती है जिस वजह से वो जावाज लगाने लगती है जिस वजह से उसकी बहन मारगरेट भी जाग जाती है और तभी उन दोनों के बैट कोई जोरों के साथ मूग करने लगता है जिस वजह से वो दोनों काफी ज्यादा घबरा जाती है और वो भाग कर अपने मौम के पास आ जाती है जैनेट और मार Margaret भी रूम में एंटर हो जाते हैं उनका एक टेबल अपने आप ही मूव होकर दोर को बंद कर देता है जिस वजह से ये तीनों काफी ज्यादा डर जाते हैं और वो अपने घर को लीव यानी छोड़कर अपने नेबर्स के घर पर आ जाते हैं और साथ ही वो इसके बारे में कर रही होती है तभी एक चया मूव होकर उनके सामने आ जाती है अब ये देखकर वो पुलिस ऑफिसर भी समझ जाते हैं कि ये कोई आम केस नहीं है और नहीं वो इसे सॉल्व कर सकते हैं इस वजह से पुलिस उनको बताती है कि ये केस पैरानोमल इंवेस्टिगेटर ही सॉल तभी लॉरेन को एक ड्रीम यानि एक बुरा ख्वाब आता है जिसमें वो उसी नन को देखती है जिसकी पेंटिंग एड ने बनाई होती है वो नन लॉरेन को काफी बुरी तरह डरा देती है जिस वजह से लॉरेन बाइबल के पेजेस को बुरी तरह पेंट से फारने लगत जब लॉरेन को होश आता है तो ये देखकर वो काफी ज्यादा शौक हो जाती है। कि वो कोई और नहीं बलकी वही बुरा आदमी है जिसकी काफी टाइम पहले इसी घर में डैथ हो गई थी और जब उसकी डैथ हुई तब वो सोफे पर था। लेकिन अब भी उन रपोर्टर्स को इस बात पर बिलकुल भी यकीन नहीं होता है कि जैनेट की बॉड़ी में किसी बुरे शक्ष की सोल है। नहीं हम उन सब को देखते हैं जो कि अपने नेबर्स के घर में सो रहे होते हैं तभी जैनेट उन लोगों पर अटैक करने लगती है और यहां हमें ये बात भी पता चलती है कि उस ओल्ड मैन के साथ उस घर में एक और गोस्ट होता है जो कि पर एड और लॉरेन को ये यकीन हो जाता है कि जैनेट की बॉड़ी में वाकई कोई शैतानी रूह है जो कि जैनेट की बॉड़ी को अपने कंट्रोल में करना चाहती है उसके बाद वो वहां जाने के लिए रेडी हो जाते हैं पैरानोमल एंवेस्टिगेटर एड और लॉर हो गई होती है अब क्योंकि एड को चच को प्रूव देने होते हैं इस वजह से एड जैनेट को उस सोफे पर बैठाता है और उससे काफी सारे क्वेस्चन करने लगता है लेकिन एड को उनमें से किसी भी सवाल का जवाब नहीं मिलता है तभी जैनेट उन्हें बताती है कि गोस्ट उनकी किसी भी बात का जवाब नहीं देगा जब तक सब उसे ही देखते रहेंगे जिस बात को सुनने के बाद वो सब लोग अपना ध्यान जैनेट से हटा लेते हैं और तभी वो ओल्ड मैन जैनेट की बोडी में आ जाता है और वो उनके सारे सवालों के जवाब द जैनेट को देखते हैं और जब उसकी आख खुलती है तो यह देखकर वो काफी ज्यादा डर जाती है क्योंकि जैनेट छट से उल्डा लटकी होती है दिनेट उस रूम पर आ जाती है जहां पर बहुत सारे क्रोस लगे होते हैं और साथ ही वहाँ वो बूरा आदमी भी आ ज जाते हैं और वो जैनेट को बचा लेते हैं एड और लोरेन को भी ये एहसास हो गया होता है कि इस घर में इनके इलावा भी कोई मौजूद है लेकिन ये साबित करने के लिए इनके पास कोई भी प्रूफ नहीं होता है इसलिए वो प्रूफ करने के लिए उस घर में हर जगह क को सही कर रहा होता है तभी एट के पीछे जैनेट की मॉम को किसी के होने का एहसास होता है इसलिए वो इसके बारे में एट को बताती है लेकिन एट जब पीछे मुरता है तो उसे वहां कोई भी नजर नहीं आता है तभी जैनेट की मॉम पर वो गोस्ट अटैक कर देता है इध जल्द ही वो डोर लोक हो जाता है और किचन में आ जाते हैं जहां उन्हें जैनेट मिलती है जिस पर शैतान ने पूरी तरह से उस पर कभजा कर उसे अपने कंट्रोल में कर लिया होता है लेकिन तभी वहां वही रिपोर्टर आ जाती है जो की उन्हें एक वीडियो दिखाती ह और साथ ही वो ये भी कहती है कि जैनेट ड्रामा कर रही है और इस नाटक में उसकी मौम भी उसका साथ दे रही है अब ये सुनकर एड और लॉरेन को भी वहां से जाना पड़ता है लेकिन एड और लॉरेन को अभी भी ये यकीन नहीं आ रहा होता है कि जैनेट ये सब नाटक कर रही है, तभी लॉरेन को एक खोवाब आता है, जिसमें वो उसी ओल्ड मैन से मिलती है, जिसकी उस घर में डैथ हो गई होती है, वो बाता है, कि मेरी मौत के बाद मैं यहां से जाना चाहता था, लेकिन उस नन के चलते मैं यहां से नहीं जा सकता था. गोस्ट ने अटेक किया और जो उस बच्ची को अपने कबजे में करना चाहता है वो कोई और नहीं बलकी वही नन है और तभी वहाँ वो नन आ जाती है जिस वजह से लॉरेन काफी ज्यादा डर जाती है और साथ ही वो ड्रीम से भी बाहर आ जाती है लॉरेन की नाक से बलड आ रहा होता है लॉरेन एट को बताती है कि जैनेट की बॉडी में कबजा करने वाला शैतान कोई और नहीं बलकी वही नन है जिसका मुझे कई बार ख्वाब भी आ चुका है लॉरेन एट को बताती है कि हमारे पास वक्त बहुत कम है हमें उस बच्ची को बचाना होगा धर हम जैनेट को देखते हैं जिसकी बोडी पर उस इवल नन ने पूरी तरह से कबजा कर लिया होता है तब ही वहाँ एड और लॉरेन आ जाते हैं अब क्योंकि सारे डोर लॉक होते हैं इस वजह से वो विंडो से जाने लगते हैं लेकिन तभी वो भी सोफे से लॉक हो जाती है तब एड एक पीछे के एक डोर से अंदर आ जाते हैं लेकिन तभी वो डोर लॉक हो जाता है इधर हम एड को देखते हैं जिसके पीछे किसी का हाथ दिखाए देता है इधर लॉरेन अपनी बाइबल के साथ घर की तरफ बढ़ रही होती है तभी आसमान से बिजली उसरी पर गिरती है जिस वजह से वो ट्री काफी नुकीला हो जाता है इधर हम एड को देखते हैं जो कि जैनेट के रूम में आ गया होता है वो देखता है कि जैनेट मीचे कूडने वाली है लेकिन तभी एड उसे पकड़ लेता है लेकिन उसका भी हाथ शूटने लगता है और तभी वहां लॉरेन आ जाती है उनकी हेल्प करने लेकिन वो नन लॉरेन को अपनी पावस से दूर फेक देती है तभी लॉरेन उस नन से कहती है कि मैं तुम्हें ये हुप्म देती हूँ कि तुम हेल में जाओ अब लॉरेन के इतना कहते ही उस नन को वहां से जाना पड़ता है। लोरेन उन दोनों को वापस ऊपर खेच लेती है। अब ठीक हो गई होती है। इसलिए वो एड और लोरेन को उनकी मदद करने के लिए शुक्रिया अदा करती है। और इसी के साथ ये मूवी यही पर एंड हो जाती है। तक्यों सो मुझ पर वाचिंग।